आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं bollywood की कुछ खास खबरें। वेकेशन से लौट रही सारा और इब्राहिम रूमर्ड गर्लफ्रेंड पलक तिवारी भी हुई स्पॉट। जी हाँ, सारा अली खान उनके छोटे भाई इब्राहिम अली खान को bollywood के सबसे अच्छे भाई बहनों की जोड़ी में से एक माना जाता है। जी हाँ, जब सारा अपने शूटिंग शेड्यूल से फ्री होती है तो यह अक्सर अपना सारा खाली समय अपनी मां अमृता सिंह, अपने भाई इब्राहिम, अपने परिवार के अन्य सदस्यों के साथ बिताती है। जी हाँ, सारा के भाई इब्राहिम अली खान ने आने वाले रोमांटिक ड्रामा रॉकी रानी की प्रेम कहानी में पॉपुलर फिल्म निर्माता करण जौहर के सहायक निदेशक के तौर पर काम किया है। जी हाँ, इस बीच सारा इब्राहिम हाल ही में गोवा में एक छोटी छुट्टी के लिए गए थे। इस जोड़ी के साथ उनकी कथित गर्लफ्रेंड पलक तिवारी को भी देखा गया। जी हाँ, आपको बता दें कि हाल ही में सारा अली खान इब्राहिम अली खान को वेकेशन से लौटते हुए मुंबई एयरपोर्ट पर एक साथ देखा गया। भाई बहन के अपने व्यस्त कार्यक्रम से एक छोटा सा ब्रेक लिया। चकाचौंध ग्लैमरस से दूर एक त्वरित छुट्टी का आनंद लेने के लिए गोवा चले गए। सारा इब्राहिम जिन्हें हवाई अड्डे पर एक साथ देखा गया था, जहां पेपराजी ने उनका स्वागत भी किया, लेकिन इन सब के बीच पलक तिवारी की एयरपोर्ट पर प्रेजेंस सभी की ध्यान खींचा। जी हाँ, हवाई अड्डे की तस्वीरों देखकर ऐसी अटकलें लगाई जा रही है कि पलक असल में इब्राहिम उनकी बहन सारा अली खान के साथ उनकी गोवा छुट्टियों पर गई थी, लेकिन सारा इब्राहिम के बाहर आने के कुछ देर बाद यंग एक्ट्रेस हवाई अड्डे से बाहर निकल गई। जिनको नहीं पता उन्हें बता दें कि इससे पहले पलक इब्राहिम को मुंबई के एक रेस्टोरेंट में भी देखा गया था, जहां से दोनों की डेटिंग की अफवाहों में जन्म लिया था। जी हाँ, लेकिन बाद में एक्ट्रेस ने बताया कि वो इब्राहिम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। एक इस बीच इब्राहिम अली खान के वर्क फ्रंट की बात करें तो वह जल्द ही आने वाली फिल्म के साथ अपने अभिनय की शुरुआत करने के लिए तैयार है, जिनका नाम कथित तौर पर सरजमीन है। बॉयफ्रेंड संग डेट एंजॉय करती दिखी भूमि। जी हाँ, भूमि पेडनेकर फिल्म इंडस्ट्री की सबसे शानदार एक्ट्रेस में से एक है। जी हाँ, अपने एक्टिंग टैलेंट के अलावा एक्ट्रेस अपने फैशन चांसेस से अपने फैंस फॉलोअर्स को हैरान कर देती है। हालांकि एक्ट्रेस अपनी निजी जिंदगी को लेकर चुप्पी साधे रहती है, लेकिन इस साल फरवरी में ऐसी अटकलें लगाई गई कि एक्ट्रेस बिल्डर्स यश कटारिया को डेट कर रही है। जी हाँ, कुछ समय पहले भूमि पेडनेकर को उनकी कथित बॉयफ्रेंड के साथ देखा गया था, जहां दोनों को रोमांटिक डिनर डेट का आनंद लेने के बाद एक कैफे से बाहर निकलते देखा जा सकता है। जी हाँ, आपको बता दें कि पेपराजी द्वारा शेयर किए गए एक वीडियो में एक्ट्रेस को अपने कथित बॉयफ्रेंड यश कटारिया के साथ बांद्रा में एक कैफे से बाहर निकलते देखा गया था। भूमि पेडनेकर की बहन समीक्षा पेडनेकर भी शामिल हुई। कार में बैठने के पहले एक्ट्रेस ने पेपराजी के लिए पोज भी दिए। डेट नाइट के लिए भूमि उनके कथित बॉयफ्रेंड काले रंग के आउटफिट्स में दिखे। एक्ट्रेस ने हाई स्लिट मिडी ड्रेस पहनी थी। यश ने काली की टी नीली डेनिम पहनी थी। वहीं समीक्षा ने टू पीस आउटफिट ये पहना था। जी हाँ, इससे पहले एक बार भूमि पेडनेकर को यश को किस करते हुए देखा गया था। भूमि के यश के साथ डेटिंग की अफवाहें पहली बार तब उड़ी जब दोनों को एक साथ फरवरी में कियारा आडवाणी सिद्धार्थ मल्होत्रा के रिसेप्शन के बाहर किस करते हुए देखा गया था। जी हाँ, रिपोर्ट्स के में कहा गया है कि रिसेप्शन में वे पूरी शाम एक साथ थे। वेन्यू से निकलने के बाद एक्ट्रेस को कार के अंदर यश के साथ लिपलॉक करते देखा गया। जैसे ही पेपराजी ने इस पल को कैद किया, वीडियो VIRAL हो गया। हालांकि उन्होंने कभी अपने रिश्ते की पुष्टि नहीं की है, लेकिन रिपोर्ट से पता चलता है कि वे डेटिंग कर रहे हैं। यश कटारिया एक बिजनेसमैन प्रोड्यूसर है जो कई bollywood सेलिब्रिटीज के काफी करीब है। जी हाँ, इस बीच एक्ट्रेस के वर्कफ्रंट की बात करें तो भूमि पेडनेकर को आखिरी बार फिल्म अफवाह में देखा गया था। एक्ट्रेस ने राजकुमार राव के साथ फिल्म भीड़ में भी काम किया है। सोनम कपूर के सिनेमा में वापसी पर लगा ग्रहण, सुजॉय घोष ने न जाने किस बात का लिया बदला। जी हाँ, अभिनेत्री सोनम कपूर पर चार साल के बाद क्राइम थ्रिलर फिल्म ब्लाइंड के जरिए वापसी कर रही है। ये फिल्म साल 2011 में रिलीज कोरियन फिल्म ब्लाइंड की हिंदी रीमेक है। जी हाँ, सोनम कपूर पिछली बार निर्देशक अभिषेक शर्मा की फिल्म जोया फैक्टर में साउथ सिनेमा के स्टार दुलकर सलमान के साथ नजर आई थी। जी हाँ, जो साल 2019 में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। ब्लाइंड सिनेमाघरों में रिलीज ना होकर सीधे ओटीटी प्लेटफॉर्म जियो सिनेमा पर रिलीज हुई है। जी हाँ, फिल्म के ब्लाइंड्स कहानी स्कॉटलैंड की रहने वाली एक पुलिस ऑफिसर जिया सिंह के इर्द गिर्द घूमती है। एक रात जिया सिंह अपने भाई को पब से अपने कार से घर ले जाने की कोशिश कर रही होती है और तभी दुर्घटना हो जाती है। जी हाँ, जिया सिंह के आंखों की रोशनी चली जाती है। एक दृष्टिहीन लड़की के तौर पर वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को सहज बनाने की कोशिश करती है। इसी बीच शहर में कुछ लड़कियों के किडनैपिंग और मर्डर की घटनाएं बढ़ने लगती है। एक रात जिया सिंह जब अपनी मां से मिलकर वापस आती है और रात में एक कैब में लिफ्ट लेती है तो उसे एहसास होता है कि किडनैपिंग और मर्डर की घटनाएं के पीछे का आरोपी उसको लिफ्ट देने वाला ड्राइवर ही है। जी हाँ, फिल्म ब्लाइंड में किया जिया सिंह का किरदार सोनम कपूर ने निभाया है। वही किरदार कोरियन फिल्म में अभिनेत्री किम हा नेउल ने निभाई थी। जी हाँ, जिन लोगों कोरियन फिल्म ब्लाइंड देखी होगी वो इस फिल्म की पूरी कहानी को समझ सकते हैं। जिस तरह की कहानी और कोरियन फिल्में घटती है उसी तरह की कहानी और घटनाक्रम हूबहू इस फिल्म में दिखाए गए हैं। रीमेक फिल्म बनाते समय फिल्म के निर्देशक को इस बात का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए कि फिल्म में कुछ ऐसी नई बात हो जो मूल्य फिल्म की कथानक और घटनाओं के थोड़ा सा अलग दिखे, लेकिन इस फिल्म में अलग दिखने की बात तो दूर, मूल्य भी तरह इसमें भी कभी रोमांचक नजर आता है। जी हाँ, कहने को तो ये क्राइम थ्रिलर फिल्म है, लेकिन यह फिल्म जरा सा भी रोमांचक नहीं पैदा कर पाती है। जी हाँ, फिल्म ब्लाइंड में किडनैपिंग और मर्डर के पीछे जिस शख्स का हाथ है वो एक मनोरोगी है। दिलचस्प बात तो ये है कि वह स्त्री रोग विशेषज्ञ है। जी हाँ, किडनैपिंग की हुई लड़कियों को वो बड़ी बेरहमी से मारता है। इसके पीछे उनका मोटिव क्या है ये बताने की कोशिश फिल्म में नहीं की गई है। जी हाँ, फिल्म की कहानी को डेवलप करते वक्त शोम मखीजा और सुदीप निगम शायद इस बात को भूल गए होंगे कि फिल्म की पृष्ठभूमि उन्होंने स्कॉटलैंड चुनी है। अगर इनमें से चूक भी गई तो फिल्म के क्रिएटिव डायरेक्टर सुजॉय घोष से ये कैसे भूल हो गई, जो फिल्म के निर्माता भी है और कहानी और बदला जैसी सस्पेंस थ्रिलर फिल्म बना चुके हैं। जी हाँ, फिल्म की पटकथा निर्देशन शोम मखीजा ने खुद ही लिखी है। फिल्म की कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है इसका प्रवाह और किरदार दोनों स्पाट होते चल जाता है। जी हाँ, तनपु तनुप्रिया शर्मा की एडिटिंग थोड़ी और चुस्त हो सकती थी। गैरिक सरकार की सिनेमाटोग्राफी सामान्य है। फिल्म में अच्छे संगीत के नाम पर सिर्फ शोर है। ब्लाइंड पुलिस ऑफिसर के किरदार में सोनम कपूर ने अपने किरदार को संजीदगी से पेश किया है और कुछ एक्शन सीन भी उन्हें के हिस्से में आए हैं जिन पर वो खरी उतरी है, लेकिन किरदार की गहराई को थोड़ा सा और समझने की ज़रूरत थी। ये तभी संभव हो पाता जब स्क्रिप्ट की डिटेलिंग सही से हुई होती तो। जी हाँ, पुलिस इंस्पेक्टर पृथ्वी खन्ना में किरदार में विनय पाठक ने अपने अंदाज में अच्छा प्रभाव छोड़ा है, लेकिन उनके किरदार को अचानक खत्म कर दिया जाता है। मनोरोगी हत्यारे की भूमिका में पूजा पूरब कोहली शुरुआत में थोड़ा सरप्राइज पैकेज की तरह लगते हैं, लेकिन बाद में उनका किरदार थोड़ा अधूरा अधूरा सा लगता है। फिल्म ऐसे मोड़ पर आकर खत्म होती है जहां उसका उपसंहार अधूरा सा दिखता है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज़ नेटवर्क। मेरे साथ ही अनिल अंसारी के साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।